हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो अगर आपके साथ कभी ऐसा हो कि कुछ अच्छा खाने का मन हो रहा है लेकिन हमें मसाला भी नहीं चाहिए और ऑयली भी नहीं चाहिए, लेकिन कुछ अच्छा ही खाना है हमें, तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही सिंपल, इजी और बहुत कम मसालों वाली बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो welcome back to my channel. तो चलिए चलते हैं अब रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप दाल, चना की दाल ली है मैंने, और इसको मैंने दो घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। तो मैंने गर्म पानी में इसको भिगोया था। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप तीन से चार घंटे पहले इसको भिगो कर रख दें तो बहुत जल्दी आपकी दाल कुक हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने चावल ले लिया, इसको भी मैंने एक घंटे पहले भिगोया था। और चावल मैंने नॉर्मल वाला ही लिया है, कोई बासमती rice या इस तरह से कुछ भी नहीं लिया है, बस जो घर में डेली यूज़ वाला जो चावल होता है वही मैंने ले लिया। और यहाँ पर ले लिया मैंने कुछ खड़े मसाले, मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक बड़ी इलायची ले ली, दस से पंद्रह मैंने काली मिर्च ले ली है, और सिर्फ एक ही हम हरी इलायची लेंगे और लौंग लेंगे चार। और मैंने ये दस हरी मिर्ची ले ली है इस तरह से कटी हुई बीच में से, और तेज़ पत्ता ले लिया है छोटे छोटे दो, और दो बड़ी साइज़ की प्याज मैंने कट करके रख ली है इस तरह से। और ये ले लिया मैंने टमाटर एक बड़े साइज़ का, इसको भी मैं छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे एक बर्तन चढ़ा लिया है और इसमें डाल दूँगी मैं चार से पाँच टेबल स्पून मैंने घी डाला हुआ है। बहुत ज़्यादा घी, ऑयल, मसाला कुछ भी हम इसमें यूज़ करने वाले नहीं हैं, सारी चीज़ें बहुत कम ही यूज़ करेंगे। तो मैंने सिर्फ चार से पाँच टेबल स्पून ही घी इसमें डाला हुआ है, बस इतने ही घी में हम अपना पूरा खाना बना लेंगे। तो इसमें मैंने ये जो हमारे सूखे मसाले थे, खड़े मसाले थे, वो सारे खड़े मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं। और डालने के थर्टी सेकेंड के बाद फिर मैं इसमें ये डाल रही हूँ हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची डालकर हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो बीस से तीस सेकंड इसको भी फ्राई होने में लगता है। और बस हमें इतना ही फ्राई करना है कि इसमें ये वाइट वाइट से जो स्पॉट आ जाए, देखिए ये ये स्पॉट आ जाए हरी मिर्च पे, तो हम इस स्टेज पे अब डाल देंगे। और प्याज जो कटी हुई प्याज मैंने रखी हुई थी वो इसमें ऐड कर देंगे। और प्याज को भी अब फ्राई करना है, और प्याज को बहुत लाल गोल्डन इस तरह से फ्राई नहीं करना है, प्याज को सिर्फ हमें सॉफ्ट करना है और थोड़ा सा बस कलर चेंज हो जाए प्याज का, वाइट से थोड़ा सा चेंज हो जाए कलर, बस इतना ही हमें प्याज फ्राई करना है।
तो प्याज फ्राई हो चुकी है, ये सॉफ्ट हो गई है, उसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे ये कटी हुई टमाटर। तो टमाटर डालकर भी हम थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे, सिर्फ 20 से 30 सेकंड इसको भी फ्राई करेंगे, बस इतना ही कि ये सॉफ्ट हो जाए। तो जब टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब तक हमें इसको हल्का हल्का इस तरह से चलाते रहेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं तो अब इसमें जो भीगी हुई दाल थी उसको रख लेंगे, डाल देंगे इसमें। तो दाल डालने के बाद इसको इस तरह से दा, दाल को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो जल जाए और दाल भी थोड़ी सी फ्राई हो जाए। तो इस तरह से चलाते हुए हम दाल को इस तरह से फ्राई कर लेंगे और इसमें डाल दूँगी मैं नमक। नमक आपके यहाँ जैसा भी खाया जाता है नमक आप वैसा ही डालिए। तो मैंने इसमें और नमक इतना ही मैंने अभी डाला हुआ है जितना दाल के लिए प्रॉपर हो। अभी मैंने चावल के लिए नमक इसमें नहीं डाला है, सिर्फ दाल जितनी दाल है हमारी उस हिसाब से मैंने इसमें नमक डाला हुआ है। तो ये फ्राई हो चुकी है लगभग प्याज, इसमें घी जो है साइड साइड में से नज़र आने लगा है। तो इसका मतलब है कि दाल हमारी फ्राई हो गई है। देखिए पानी इसका जल चुका है सारा। तो अब ये फ्राई होने हो चुकी है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी पानी। पानी हमें डालना है, इतना डालना है कि दाल हमारी गल जाए, अच्छे से कुक हो जाए। तो पानी आप अपने हिसाब से ही डालिए, इतना पानी डालिए कि सारी दाल जो है वो डीप हो जाए अच्छे से। तो पानी डालकर इसको ढक देंगे और ढक कर इसको 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करेंगे। 20 से 25 मिनट लग जाते हैं दाल को गलने में। तो इसको ढक देंगे और फ्लेम को लो कर देंगे और 25 मिनट के बाद इसको खोल कर देख देखेंगे। फिर 25 मिनट हो चुके हैं तो अब खोल कर एक बार चेक कर लेते हैं कि दाल हमारी कुक हुई है कि नहीं। तो ये देखिए, तो देखने ही से लग रही है कि इसका कलर, टेक्सचर सब कुछ चेंज है। तो इसको चेक कर लेते हैं एक बार हाथों से इस तरह से मसल कर देखेंगे। ये देखिए इजीली ये जो है ये दाल मसल मसल गई है हाथ से। तो इसका मतलब है कि दाल कुक हो चुकी है अच्छे से। तो अब इसमें डाल देंगे पानी। और फ्रेंड्स ये मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, जो मैं स्टार्टिंग में डालना भूल गई थी। तो ये पेस्ट उस वक्त डालना है जब आप दाल को फ्राई करेंगे, तो उसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट भी फ्राई हो जाएगा, लेकिन मैं डालना भूल गई थी तो इसलिए मैं अभी डाल रही हूँ। और अब अदरक लहसुन डाला है तो फ्लेम को हाई करके थोड़ा सा इसको तेल के साथ, जो घी है उसके साथ हम इसको पका लेंगे ताकि जो इसकी कच्ची स्मेल है वो निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है, तो थोड़ी देर के लिए इसको बस फ्राई कर लेंगे अदरक लहसुन को। और फिर उसके बाद इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी हमें इतना ऐड करना है जितना आपने चावल लिया था उसका डबल पानी। तो एक दो कप मैंने चावल लिया हुआ था तो चार कप मैं पानी ऐड करूँगी इसमें।
पानी डाल दिया है मैंने और अभी पानी में डाल दूँगी मैं नमक। चावल के हिसाब से नमक डाल देंगे जितना चावल है और इसको ढक दूँगी। ढक कर इस वेट करेंगे कि पानी में उबाल आ जाए। ये पानी में उबाल आ चुका है, मैंने ढक्कन हटाया तो अब ये पानी में उबाल आ चुका है तो इसलिए अब ये जो भीगा हुआ चावल मैंने रखा हुआ था, इस सारे चावल को इसमें डाल दूँगी मैं। चावल डालने के बाद इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको मैं हाई फ्लेम पर ही फिर से ढक दूँगी। और ढकने के बाद जब फिर से इसमें उबाल आ जाए, देखिए ये चावल में उबाल आ चुका है तो अब मैं फ्लेम को लो कर दूँगी और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो दाल, चावल और बाकी सारी चीज़ें सब अच्छे से मिक्स हो जाए और लो फ्लेम पर ही ढक ढक देंगे और ढक कर 20 मिनट के लिए इसको पकने देंगे। तो 20 मिनट लो फ्लेम पर पकने के बाद ये हमारी बिना तेल मसालों वाली pulao बनकर रेडी हो चुकी है। इसको खाइए, एंजॉय करिए और इसको आप हरी चटनी यानी हरी मिर्ची और लहसुन की चटनी, कुटी हुई चटनी के साथ इसको खाइए। इसका टेस्ट दो गुना हो जाता है। तो आप प्याज के साथ खाइए, हरी चटनी तो ज़रूर ही बनाइए इसके साथ। जब भी आप pulao बनाओ तो इसके साथ चटनी ज़रूर से बनाएँ ज़रूर। और फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए और लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स करिए। Thanks for.